संस्कृत E.P.G. पाट्षशालायां भवतां सरबेशां स्वागतां ममनाम रमेश कुमार पांडे यहां अहम श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्री या संस्कृत विद्या पीठस्य कुलपति ही अध्य अस्मिन पाठे धन्या लोकस्य चतुर्थो द्योतह अरथा नंत्यम संबादस्य विशयम अधिकृत्य वयम चर्चाम कुरुमहा अत् पाठ्छांश तत्वानि भवंति अचेतनानाम भावानाम अरथा नंत्यम काभ्य नवत्व विरोध खंडनम संबाद विवेचनंच अत्र जेविशयाह प्रतिपादनियाह संति तेशु अचेतनानाम भावानाम अरथा नंत्यम देश भेद दिशा नानात्वं काल भेदात नानात्वं, स्वालक्षिन्य भेदात, काभ्ये नवत्व विरोध खंडनं, उक्ति वैचित्यं, अवस्थाद इदिशा, वाच्यानं विनिवंधनं, रशास्रेण इव शोभते, सत्कवी नामकृते ओचित्योप देशह, संबाद विवेचनं, कवीन प्रति प्रेरणा सत्का मनाचे, तत्रादव प्रस्तावना प्रस्तुयते, सब्त में पाठे पी अरथानंत्यम अधिकृत्य, बहु विचारा प्रवर्तिताह, तस्याईव अवशिष्टो भागो अत्र प्रस्तुयते, अचेतनानांचे, भावानां, आरंभादी, अवस्था भेद भिन्नानां, एक कशह, सरूपम, उपनिवध्ध मानं, आनंत्यम एव उपयाती, यथा हंसानाम निनदेशु यह कवलिते, रासज्यते, कूजता, मन्याह कोपि कशाय कंठ लुठनात, आघरघरो विभ्रमह, ते संप्रत्य कठोर वारण वधु, दंताकुरस पर्धिनो, निरयाताह कंदा ग्रिमक ग्रंथ यह, एवं अन्यत्रापी दिशा अनयानु सरतव्यं, अचेतनानाम भावानाम पदार्थानाम, आरंभाद जवस्था भेद भिन्नानाम, उत्पत्यादी दशा विशेश भिन्नानाम, चेतनानाम पदार्थानाम, तु आरंभादयो दशा एव नतु वयो युवा वस्थावा उदाहरती, हंसानाम इत्यादी, कस्चिदारं भावस्थं पिसनी कंदाग्रं वर्णयती, यही कवलितैही आश्वादितैही सद्भिही कूजतां स्वं कुर्वतां हंसानाम कशाय कंठे मदुर कंठे, लुठनात सैयोगात, कोपी विलक्षन रमनियह, आघरघरह, इशत घरघरधनिमयो, विभ्रमों विलासह, आसज्यते योज्यते, संप्रतिते अकठोरस्य नूतनस्य, अतियेव कोमलस्य, वारण वद्ध्वा, करेंडवाह, दन्ताकुरं स्पर्धन्ते, तदिव भान्ति, कमलिन्यह, कंदस्य अग्रिमाह, प्रथमा ग्रंथयो, नूतनांकुरप प्ररोह रूपाह, कमलाकरेशु रिर्याताह, प्रकटिताह, विवशनी रूपा चेतन प्रदार्थस्य, पूर्वं कभी भी अनेकधा वर्णं व्यधाई, यत तदंकुरावस्था पन्नत्स्वरूप वर्णनं तन नितराम अपूर्वताम भजते, अने आदिशा, अनेन विधिना, अन्यत्रापी, अनेकेश्वपी, अचेतन प्रदार्थेशु, अनुसरतव्यं, देश भेदान नानात्वं, अचेतनानाम तावत, यत वायूनाम, नानादिगदेश चारिनाम, अन्येशामपी, सलिल कुसुमादीनाम प्रिचिद्धमेव, चेतनानामपी, मानुष पशुपक्षिप्रभृतीनाम, ग्रामारण्य सलिलादी, समेधितानाम, परस्परमहान विशेशह समुप्लक्षत येव, सच विविच्य यथा यथं उपनिबध्ध मानाह तथाइवा नंत्यं आयाति, तथाही मानुशानामेव तावत दिगदेशादि भिन्नानाम ये व्यवहारव व्यापारादिशु विचित्राह विशेशाह तेशाम केनांत शक्यते गंतों, विशेशतो योशिताम उपनिबध्यतेच तत्सरवं सुकबिभिर यथा प्रतिभं अवस्था भेद प्रकाराण निरूप्य देश भेदात वाच्यस्य आनंत्यं विचारियति, अचेतनानाम यथा वायूनाम नाना दिगदेश चारिणाम नाना देशेशु चरंति तेवं शीलानाम परस्परम महान विशेशह स्वरूप वैविध्यं भवति अतह यथा यथां वर्णितं सन अनंत रूपताम प्रापनोति दिगदेशादि भिन्नानाम जनानाम व्यवहारभ्यापारादिशु यद वैशिस्थ्यं तत्केनांत शक्यते गंतुं विशेशतो योशि शक्यताम तासाम देश भेदेनापि विभ्रमादयो अनंता भवंति इत्याशयां तथापि सु कभी भी ही सर्वमेव तत्यता प्रतिभं प्रतिभानुसारेण उपनिबध्यते वर्णिते काल भेदाच्य नानात्वं यथर्तु भेदाच्य दिक व्योम सलिलादीनाम अचेतनानाम चेतनानाम चौत्सुक्यादयाह काल विशेशा स्रैनाह प्रिसिद्धा एव काल भेदाध पी अनेक रूपत्वं भवती यथा वसंतर्तु काल विशेशं आश्रित्य वर्षर्तु माश्रित्यवा संभवती काल भेदाध दिक आकाश जलादी वर्णनम तद वर्णनेच चेतनानाम पी आश्रय मुखेन आउच्चुक्यादी निरूपणं प्रसिद्धमेव स्वालक्षण्य प्रभेदाच्य सकल जगत गतानाम वस्तूनाम बिनिवंधनं प्रसिद्धमेव तच्य यथा वस्तितमपि तावत उपनिबधमान मनंततामेव काभ्यार्थस्य आपादियती अत्र केचिद आचक्षीरन यथा सामान्यात्मन वस्तुनी वाच्यताम प्रतिपद्ध्यंते न विशेशात्मन तानिही स्वयम अनुभूत सुखानाम सुखादीनाम तन निमित्तानाम चै स्वरूपम अन्यत्र आरोप यद्भिही स्वपरान भूत रूप सामान्याम आत्राश्रेण उपनिबध्यंते कभिभिही नहीं तैही अतीतं अनागतं वर्तमानंच परिचितादिश्वलक्षणं योगिभीरीव प्रत्यक्षी क्रियते सामान्यम सर्वप्रतिपत्रि साधारणं परिमितत्त्वात पुरातन नानामेव गोचरी भूतं तस्याह विशयानुप पत्तेहे अतेव प्रकार विशेशो यही अज्यतनेही अभिनवत्वेन प्रतीयते तेशाम अभिमानमेव भनिती कृतं वैचित्रमात्रं अत्रास्ती स्वालक्षणमेव स्वालक्षण्यम स्वाव्यक्तिमिती आवत् यथा वस्थितम अपी तद्वस्तु गत स्वाव्यक्तित्वानु सारम अपी वस्तुनी पदार्थाह सामान्यात्मना सामान्यरूपेण अनेका नुगत जाति रूपेणेती आवत् वाच्यताम तानि वस्तूनी पदार्थाह इत्यर्थाह। तदेव विशेशांतर रहितमेव तन मात्रम तस्याश्रेण विशेशसून्य सामान्यस्य आश्रेण उपनिबध्यंते वर्ण्यंते। तैही कविविः परिचित्तादी स्वलक्षणम् परकिय चित्तादी स्वरूपम् अनुभवितुं योग्यं अनुभाव्यं सुखादी अनुभावयती इत्यनुभावकं तत साधनी भूतं वस्तु तयोर्यत सामान्यं तत सरवं प्रतिपत्ति साधारणं अखिल ज्यात्रि बुद्धि विशै भूतं परिमितत्वात परिछिनत्वात नियतत्वात्च तथा तेन प्रकारेन सामान्यस्या वगत चरत्वेन नास्य विशैस्य काभ्यार्थ नव नवी भावस्य अतियेव अर्थ सामान्यस्य पूर्वं प्राचीन इर वर्नितत्वादेव सवाच्यानंत रूपह अत्र केवलं भणिति कृतं उक्ति जनितं वैचित्रमिति केचित आचक्षीरन इति पूर्वेन संबंधा तात्परियमिदं यत यता योगिनो योगवलेन अतीतं अनागतं वतमानंच परेकिय चित्तादुवस्तु प्रत्यक्षी कुरुवंति नतथा कवयो भूत भविश्यत बरतमान पदार्थास तत् विशेशा कारेण प्रत्यक्षी करतुम शक्नुवंति तस्मात कवयह सामान्या कारेणelet त्रैकालिक पदार्थाव अगंम कुरुवंति एवंच तत्पदार्थ सामान्यम परिमितत्वात प्राचीनेर वरिणितमेव तस्मात अध्यतन कवी काब्यार्था नंत्यम ना कथमपी संभवेत केवलम तत्त्रोक्ति वैचित्रमेव वरत तत्रोच्य ते यत्तूक्तम् सामान्य मात्राश्रेण काभ्य प्रवृत्तिस्तस्य चे परिमितत्वेन प्रागेव गोचरी कृतत्वान नास्तिन वत्वं काभ्य वस्तूनाम इति तत्रोच्तम् यतो यति सामान्य मात्राश्रेण काभ्य प्रवर्टति किम कृतत्तर ही महा कभी निवध्य बानानं काभ्यार्थानाम अति शयहां बालमी की ब्यतिरिक्तस्य अन्यस्य कभी ब्यपदेश येवबा सामान्य ब्यतिरिक्तस्य अन्यस्य काभ्यार्थस्य अभावात सामान्यस्य चादी कभी नेईव प्रदर्शितत्वात उक्ति वैचित्रियात नई शदोश इतिचेत किमिदम उक्ति वैचित्रियम उक्तिरही वाच्य विशेश प्रतिपाधित वचनम, तद वैचित्रे कथमन वाच्य वैचित्यम, वाच्य वाचक योहो अविना भावेन प्रवृत्ते है, वाच्यानाम्चा काभ्ये प्रतिभासमानानाम यद्रूपम तत्तु ग्राहिय विशेश अभेदे नईव प्रतियते, तेनोग्ती वैषित्र वादी वाच्य वैच्छित्यम अनिछ था प्यवश्यमे व अभ्युप गंतवयं। तदैम अत्र संक्षेपः बालमीकी व्यतिरिकतस्य यद्येकस्यापी कस्यचितं, इश्यते प्रतिभानंतियं, तत्तदानंतियं मक्षयं। अत्र यदुक्तम यत सामान्य मात्राश्रेण काभ्य रचना भवती तच्य सामान्यम ज्ञानम पूर्वमेवकृतम यत परमितम विद्यते अतहा काभ्य वस्तुशु कथम नाविन्यम भवितुम रहती। इत्यारोपस्य समाधानम आचारिय करोती एतन नोचितम यतोही यदि सामान्य मात्राश्रेण काभ्यम रच्यते तरही महा कभिभी प्रणीता नाम काभ्यार्था नाम स्रेष्ठत्वम किमा शृत्य भविश्यती। अथवा बाल्मीकिम अपहाय कस्यचि दन्यस्य कवेर नाम किमा धित्य भविश्यती। यतोही सामान्याति रिक्ते अर्थे नकापी काभ्यार्थता तथाचे सामान्यस्य प्रदर्शनम आधिकभिना बाल्मीकिना कृतमेव। यद देवम उच्यते यद उक्ति वैचित्र कारणादयं तोशो नभविश्यती तरही किम नाम उक्ति वैचित्र्यं वाच्य विशेशस्य प्रतिपादकं वचनं उक्तिही। अस्ति तदा उक्तव वैचित्रे सति वाच्य वैचित्यं कथम नस्यात यतोही वाच्य वाचक योह अभिनाभावेन प्रवृत्तिर भवति। काव्य प्रतिभासितानाम वाच्यानाम यत्सुरूपम तद ग्राह्य विशेशेन प्रत्यक्षादि प्रमाणेन ग्रिहीते अभिन्य रूपेन प्रतियते। अतहा उक्ति वैचित्यम स्वीकिरुवाना अनिच्छन्तों पी वाच्य वैचित्यम स्वीकरिष्यंत्येव अतो विशयस्मिन अयं सारांशः वालमी की भिन्नस्य यद एकस्यापी कस्यचित्कवे हे काव्यार्थेशु प्रतिभा नवनोन मेश शालिनी प्रज्या इष्टा तरही तस्याह प्रतिभायाह आनंत्यम कुत्रापी नक्षिनताम यास्यति किंच उप्ति वैचित्र यतकाव्य नवत्य निवंधन मुच्यते तदस्मन पक्षान उणमेव यतो यावान काव्यार्था नंत्य भेद हेतु हु प्रकारह आक प्रदर्शितह ससर्वयेव पुनुरुक्ति वैचित्याद द्युग्नताम आपद्यते यस्चायम उपमाश लेशादिर लंकार वरगह प्रसिद्धा सा भणिति वैचित्यात उपनिवध्यमानह स्वयमेव अनवधिर धत्ते पुनहा सत शाखताम भणितिष्य स्वभाशा भेदेन विवस्थिता सती प्रतिनियत भाषा गोचरार्थ वैचित्रि निवंधनम पुन महमह इति भणत उवज्यति कालो जनस्य तो इन देव जणत्धन गोवरो भोधि मनसो मममम इति भणतो व्रजति कालो जनस्य तथा पिन देवो जनार्दनो गोचरो भवति मनसह इत्थम यथा यथा निरूप्यते तथा तथा नलभ्यते अन्तह काब्यार्था नाम यदि उक्ति वैचित्यम् काभ्यस्य नूतनत्वे निबंधनम निमित्तम हेतु हुँ उच्यते तदास्मत पक्षस्य अनुगुणमेव अनुकूलमेव यतो काभ्यस्य अर्थस्य आनंत्य भेद हेतु प्रकारह अवस्था देश कालादिही पूर्वं प्रदर्षिताह सा पुनुरुक्ति वैचित्र्यात दी गुनत्वं प्राप्नोति यस्चायमु उपमाशलेशादिर अलंकार समूहा प्रसिध्ध भणिति वैचित्र्यात उक्ति वैचित्र्यात अनवधिही अनंतहा संकर संस्रिष्टि संबंधही इत्याशया शत शाखताम अनंतप्रकारताम प तुल्य छल प्रतिम प्रति समान सद्रिश नीकाच संकाशा दिभिही उक्तिभिही निवध्यमाना विचित्रा भवति भनितिही उक्तिही तभाशा भेदेन विवस्थिता प्रियुक्ता सती भाशायां द्रिश्य मानेन आर्थ वैचित्रेन काभ्यार्थेशु भिन्न प्रका पूर्वोक्त विधिना यथा यथा येना वस्था देशादी भेदप्रकारेण निरूप्यते तथा तथा काभ्य प्रतिपाद्य वाच्यार्थानाम अन्तह यत्ता ना लभ्यते प्राप्यते इदम तूच्यते अवस्थादी विभिनानाम वाच्यानाम विनिवंधनाम यत प्रदर्शितं प्राक भूमनैव दृष्यते लक्षे ना तच्छक्यम पोहितुं तत्तु भात खिन्तु एतावद विशेश रूपेण कथनीयं मस्ति अवस्थादि दिशा विभिन्वाच्यार्थानाम योजना पूर्वं प्रदर्शिता काग्वेशु बहुद रिश्यते तामारोहितुं नशक्यते। सातु रसाश्रेणईव सोभते तदि दमत्र संक्षेपेणा भिधीयते सत्कवीनाम उपदेशाय रसभावादि संबध्धा यद्योचित्यानुशारिनी अन्वीयते वस्तुगतिर देशकालादि भेदिनी तत कागणना कवीनाम अन्येशाम परमित शक्तीनाम वाचस्पति स सहस्त्रानं सहस्त्रैरपि यत्नतह निबध्धासा क्षेम्याति प्रक्र्टर जगतामिव तथाहि जगत्प्रक्र्ति रतीत कल्प परंपरा विर्भूत वस्तु प्रपंचा सति कुनरिदानिं परिक्षिना पदार्थ निरमान शक्ति रिति नशक्यते अभिधातुम अंता भिही कवि मति भिही उपभुक्ता अपि नईदानिं परिहियते प्रत्युत नव नवाभिर वित्पत्ति भिही परिवर्धते पूर्विवेचनस्य सारांशह सत्कवीनाम उपदेश भावनया आनंद वर्धनेन प्रस्तुयते यदि आउचित्यानुसारणी आउचि अधि भेदिनी देशकाला दि भेद भिन्ना वस्तुगतिही वाच्यार्थ परंपरा अनुवीयते अनुस्रीयते काव्ये निवेश्यते तदा परिमित शक्तीनाम स्वल्प प्रतिभा जुशाम अन्नेशाम सामान्य कवीनाम गणनईव कथैव का स्वयं वाचस्पती सहस्त्राणाम वाचस्पती नाम सहस्त्राणी तेशामपी सहस्त्राणी तैरपी कोटी संख्याकई ही वाचस्पती भी ही इत्यरथः यत्नतो निबध्धापी सप्रयासं योजितापी वस्तुगति ही काब्य निबध्ध वाच्यार्थ परंपरा जगताम प्रकृतिरिव प्रधानाख्य मूलकारण शक्तिरिव क्षयं अवसानं नैति नयाति यथा विगतकल्प परंपरायं विचित्रं वस्तु प्रपंचं प्रकटियंति मूलप्रकृति ही संप्रत्यपी छिर्ण शक्तिर्न विद्यते तथाइव काभ्य स्थितिरपी अनंत उपभुक्तापी संप्रति नक्षिनास्ति सा नव नवाभिर वितुपत्ति भी ही वर्धमाना विद्यते कवी नाम काव्य वर्णनेशु संबादाः भवंतिती प्रतिपादैतु उच्चते इत्थम सितेपी संबादास्तु भवंत्येव बाहुल्येन सुमेधसां ते मन्तव्या विपश्चिता इत्थम सितेपी अवस्थादेश कालादी भेद विशेष कृतानन्तेपी सुमेधसां सुमेधाविनाम कवीनाम काव्येशु संबादाह समानरूप कथनानी बाहुल्येन भुष्ठम भवंत्येव इति नात्राश्चरियम यत एतदिसितं यत मेधाविनाम सुमेधसां बुद्धयाह संबादिन्याह समान विचाराह भवंती किन्तुते सर्वे संबादाह समान वचनानि विपश्चिता विदुषा एक रूपतियेढ एका कारत्वेन नमन्तव्याह कथमिति चे संबादोह अन्य साद्रिष्यम तत्पुनह प्रति बिंबवत आलेख्याकारवत तुल्य देहिवच्य शरीरिणाम संवादो ही काव्यार्थस्य उच्यते यद अन्यन काव्यवस्तुना सादष्यं तत्पुना शरीरिणां प्रति बिंब वत आलेख्याकार वत तुल्य देहिवच्य त्रिधाव्यवस्थितं किंचित का व्यवस्तु वस्त्वंतरस्य शरीरिणाहा प्रति बिंब कल्पम अन्यत अलिख्य प्रक्षम अन्यतुल्येन शरीरिणा सद्रिशम कथम ते समवादा एक रूपतेया नमंतव्या इत्यत्रहेतुं दर्शयत। समवादोहिनाम अन्येन काव्यार्थेन साद्रिश्यम समानु रूपत्वं तदण्य साद्रिश्यंच पुनह शरीरिणाम साद्रिश्यमिव त्रिविधं भवति तत्रैकं प्राणिनाम प्रति बिंबवत जल दर्पनादि पतित प्रतिच्छायावत दुदियं तेशाम भित्यादव लिखितम यचित्रम तदा कारवत तद रूपवत तृतीयं चे तेशाम तुल्यह स्वा सदिशो योण्यो देही तदवत तदेव वृत्तव सुस्पष्टतया सरल भाषयाच आचारियन प्रतिपाधितम पुनहा कभीन उपदिशन नाह तत्र पूर्वम अनन्तात्म तुच्छात्म तदनन्तरम तृतीयं तू प्रसिद्धात्म नान्यसाम्यं तजेतकविह तत्र पूर्वम प्रतिपिंब कलपम का व्यवस्तु परिहर्तव्यं सुमतिना यतहा तद अन्यात्म तात्विक शरीर तदनंतरं आलेच्य प्रख्यं अन्य साम्यं शरीरांतर युक्तम अपि तुच्छात्मत्वेन त्यक्तव्यं तृतीयं तु बिभिन्न कमनीय शरीर सद्भावे सती ससंबादम अपिकाब्य वस्तु ना त्यक्तव्यं कविनां नहीं शरीरी शरीरिनां अन्येन सद्रिशोपी एक येवेति शक्यते वक्तों कविस्तत्र तेशूINT अन्य साध्रिशेशू पूर्भं प्रतवं प्रति भिंब रूपं यत साध्रिशयं तत्तु अविध्यमानो अन्याहा पूर्व कभी निवध्धाति रिक्त आत्मा स्वरूपं सभावो वा यस्यताद्रिशं प्रिथक शरीर रहितं भवति तदनन्तरं दुदियं आलेक्ष्याकारवत यसाद्रिश्यं तधितुच्छो निवसार आत्मा स्वरूपं यस्य तथा विधं साकारव अपि निवसारं भवति एतत द्वयम पि त्यजेत इतिशेशा हा तृतीयं तु तुल्य देहिवत यत साध्रिश्यं तत्त्तु प्रसिद्धा पूरव प्रख्षाता हा आत्मा स्वरूपम यस्यत्तादिप्भवति तदन्य साम्यम् न त्यजेत न परिहरेत एतदेव बृत्तव स्फुटी कृतम अस पूर्वस्थित्यनुयाईयपी वस्तु भातितराम तन्वियाह ससिच्छाया मिवाननम तत्वस्य सारभूतस्य आत्मना सद्भावे पूर्वस्थित्यनुयाईयपी वस्तु भातितराम पुराण रमिनी अच्छायानु ग्रिहीतंगी वस्तु शरीरवत पराम शोभाम नतुपुनुरुक्तत्वेन अवभासते तन्याहा ससिच्छायामिवा आननम एतदेव तृतियम यत्साद्रिश्यम तस्य अत्याजयत्वं उपपादैतुं संगमैतुं समर्थैतुं उच्चते अन्यस्य वाच्या दितरस्य तत्वस्य सारभूतस्य आत्मनहा रसादिरूप व्यंजस्य सत्भावे सति पूर्वस्थितिही पूर्वकव वर्णिताम परंपराम अनुयाति अनुकरोति इत्यवं शीलमपि वस्तु नवीन कवि निबद्धोर्थः तन्या लावण्यवत्या अंगनायाह ससिच्छायम चंद्रानुहारी आननमिव मुखमिव भातितराम निटराम शोभते एवम तावत संबादानाम समुदाय रूपानाम वाक्यार्थानाम डिभकताहा सीमानाहा पदार्थ रूपानामच वस्तव अंतर सदुशानाम काव्य वस्तूनाम नास्तेव दोशी इतिप्रतिपाधैतु उच्चते अक्षरादी रचनेव योज्यते य वस्तु रचना पुरातनी नूतने स्फुरतिकाव्य वस्तुनी व्यत्यमेव खलुसान दुष्यती नहीं वाचस्पतिनापी अक्षराणी पदानिवा कानिचित अपूर्वाणी घटैतुम शक्यंते तानितु तान्ये ओप निबद्धानी न काव्यादिशु नवताम अध्यंती तथाइव पदार्थ रूपानी श्लेशादि मयानी अर्थ तत्वानी एवं इथम ससंबादानाम संबादेन इतर साध्रिष्यन सहितानाम विभकताह सीमानह मरयादाह दोशः पूर्व साध्रिष्यात पुनुरुक्ति दोशः यत्र यस्मिन कव्ये नूतने अ अभिनवे काव्य वस्तुनी काव्यार्थे स्फुरती चमतकारं आदधाती सती अक्षरानाम वरणानाम आदिक ग्रहनात पदानांच रचनैव पुरातनी वस्तु रचना पदार्थ योजना निवध्यते साखलू तादर्शी वस्तु योजना व्यक्तम निश्चितम नईव दोशमय भवती नहीं वाचस्पतिना अपी अक्षरानी पदानी कानिचित अपूर्वानी घटैतुं शक्यंते स्लेशादी मयानी स्लेशाद्यलंकार रूपार्थ धर्म युतानी अर्थ तत्वानी अर्थाख्याहा स्रेष्ठोंशाहा तथाही गुण हरी द्विज शिली मुखादी शब्दाहा स्लेश घटनायां मेव चंद्र कमलादी शब्दाहा उपमान घटनायां प्राचीनेः उपयुकता अपी आधुनिकई उपयुज्यंते तस्मात यदपि तदपि रम्यं यत्र लोक्यस्य किंचित स्फुरितमिदमितीयं बुद्धिरभ्युज जिही ते अनुगतम अपी पूर्वत छाय आवस्तु ताद्रिक सुकवी रूप निबद्नन निंदतामनो पयाती इदानीं विशय संग्रह प्रस्तुयते एवं प्रकारेन आनंद वर्धनाचारियन धन्या लोकस्य चतुर्थो ज्योते संबादम निरूप्य कवे हे प्रति पादितम तेन प्रतिपादितम यत यदि प्रतिभा वर्तते तरिही जे नवीनाह कवयह तेपी पुरातनम अपि बस्तु ग्रहित्वा ततो पि रमणी यतरम काब्यम करतुम प्रभवंती एवं प्रकारेन प्रतिभा बलात काब्यार्था नंत्यम तेन प्रदर्शितम तेन प्रोक्तम्यत सत्काब्यतत्व नय वर्त्मचिरप्रसुपत कल्पम्मन सुपरिपक्व धियां। दासीत तद्व्या करोत सहर्दयो दयलाव हेतो रानन्द वर्धन इति प्रतिता विधाना अनेन खल वद्येन प्रायाहा तेशाम नाम ग्रहनात आनन्द वर्धनेन कारिकापी कृता बृतिप रचिता एवं प्रतिपादियंती समीक्ष काहा। स्री राजानक आनन्द वर्धनाचारिये विरचिते धन्यालोके चतुर्थो द्योताह अतीव प्रसिद्धाहा। संपूर्णस्य धन्यालोकस्य वैशिष्ट्यं प्रतिपादईतु मेव इमं अन्तिमं पद्यं तेन प्रचितं। सत काभ्य तत्वस्य धनी नामकस्य यन्नय वर्त्म न्याय मारगहा तत यत परिपक्वधियाम परिणत बुद्धी नाम विदक्धा नाम मनसु एव चिरात बहो कालात प्रसुप्त कल्पम प्रसुप्त प्रायम आसीत नतु वानिशु स्फुरितम सहर्दियोदय लाभ हेतो हो प्रथमायाम कारिकायाम यतोक्तम प्रतिज्या वाक्यार्थम निवा सहर्दय मनह प्रीतय सहर्दयेशु काभ्यान भूतव धनितत्वस्यापी उदयह स्याद एतदर्थम नूतनम काभ्यस्यास्य लोको तराह लाद तत्वम अनुभवंती त्यरथ आनन्द रधनों इती प्रथिता इधानाह जेथा राजशेक hedgeरेण ओकतं धुए नाती गभीरेण कव्यतथ्वनिवेशिना आनन्द रधना कस्य नासीद आनन्द रधनाह अतच कल्हन कभिना स्वस्याम' कृताव राजत appli और प्रत्यपादि मुक्त कण शिवस्वामी कभिरान प्रथामरतना करश्चागात सामराज्येवंति वर्मणा, आनंद वर्धना इति प्रतितम विश्रुतम अभिधानं नाम यस्य सह स्वनाम ग्रहनं संभावना प्रतियोत पादन मुखेन सोत्रीनाम प्रभृत्यंगम इति धुन्यालोक लोचन कारह अविनो गुपताह तद्व आर्टम मार्गम व्याकरोत व्याक्रित्य प्रादर्शियत एवं प्रकारेन आनन्द वर्धनाचारीजन नूतनोही अयं धनिमार्गहा प्रदर्शिताह। सच मार्गहा सुतराम तेनचप्रतिष्ठापिताह। इती एवं प्रकारेण अश्ट पाठेशु धन्या लोकस्य संपूर्णं विवर्णं भोध्वी सुतं। अस्माकम्यं संभावन जद धन्या लोकस्य विवेचनेन, धन्या लोकस्य ज्यानेन, भवताम समीक्षन शक्तिही नितराम बर्धिता भविष्यती। इदानिम प्रायह सर्वेपी समीक्षकाह, धन्या लोकस्य सिध्धानतं आधारी कृत्य, काभ्यानी समीक्षंते, अस्माकम् विश्वाशह वर्तते, भवताम पि मारगह, समीक्षनात्मको यम मारगह, नितराम उज्यलह भविष्यती। इती अस्माकम् आशा, झाल झाल